हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे क्वांट म्यूचुअल फंड हाउस के बारे में। तो इस फंड हाउस के अगर हम टोटल एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करते हैं तो 3000 करोड़ का अभी ये पैसा हैंडल कर रहा है और इस फंड हाउस में अभी टोटल 13 स्कीम्स चल रही हैं, जिसमें से 10 स्कीम इक्विटी की चल रही है, दो स्कीम्स हाइब्रिड की चल रही है और एक स्कीम डेट फंड की चल रही है। तो और यहाँ पर सबसे ज्यादा जो इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो इसका क्वांट स्मॉल कैप फंड से यहाँ पर इसने कलेक्ट किया हुआ है। लेकिन इसके बावजूद आप लोगों ने इसका नाम ज्यादा नहीं सुना होगा। कई लोगों को लगता है कि ये काफी रिसेंट फंड है, ऐसा नहीं है, ये भी काफी पुराना फंड है, लेकिन ये अभी एक दो साल से ही परफॉर्म करने लगा है, इसलिए एक दो सालों में ही आपने इसका नाम सुना होगा। पिछले एक साल में इस फंड की जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो 10 गुना से ज्यादा बढ़ गई है। अगस्त 2020 में क्वांट म्यूचुअल फंड की जो एसेट अंडर मैनेजमेंट थी वो सिर्फ 300 करोड़ थी और आज 3000 करोड़ के आसपास हो चुकी है, क्योंकि इसके लगभग सारे ही फंड्स बहुत अच्छी रिटर्न्स दे रहे हैं। तो आइए दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि उसके ये कौन से तीन फंड्स हैं जो सबसे अच्छी रिटर्न दे रहे हैं और एंड में हम ये बात करने वाले हैं कि क्या आपको क्वांट म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो आइए देख लेते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों सबसे पहला फंड यहाँ पर आ जाता है क्वांट स्मॉल कैप फंड। तो यहाँ पर इसका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है 1000 करोड़ के आसपास चल रहा है और ये अभी सबसे ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट रखने वाला क्वांट म्यूचुअल फंड चल रहा है। और इसकी अगर हम एक्सपेंस रेशियो पे बात करते हैं तो सिर्फ 0.5% के एक्सपेंस रेशियो ये अभी अपने इन्वेस्टर से चार्ज कर रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी मार्केट कैप एलोकेशन यहाँ पर देखते हैं तो मेजरली इसने स्मॉल कैप कंपनीज में ही अपना पैसा लगाया हुआ है 67% के आसपास। उसके अलावा मिड कैप कंपनीज में भी इसने 21% पैसा यहाँ पर लगाया हुआ है। वहीं अगर हम मेजर सेक्टर्स पे यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे ज्यादा पैसा इसने हेल्थ केयर सेक्टर में लगाया हुआ है 18% के आसपास। उसके अलावा एफएमसीजी सेक्टर में भी 15% पैसा आपने यहाँ पर लगाया हुआ है। वहीं यहाँ पर अगर हम टॉप 5 में देखते हैं तो IT sector मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम कंपनीज यहाँ पर इसकी क्विकली देख लेते हैं तो सबसे ज्यादा पैसा इसने इंडिया बुल्स रियल एस्टेट में लगाया हुआ है 6% के आसपास। तो दोस्तों यहाँ पर हर स्मॉल कैप फंड में मैंने ये चीज कॉमनली देखी है कि किसी एक कंपनी में बहुत ज्यादा पैसा नहीं लगाया जाता है, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी ज्यादा रिस्की होती है। तो एक कंपनी में 7-8% 9% पैसा लगाने से सारे ही स्मॉल कैप फंड्स यहाँ पर बचते हैं और ये चीज हमने इस फंड में भी यहाँ पर दिख रही है। और दोस्तों अगर हम यहाँ पर इसकी रिटर्न पे बात करते हैं तो अगर आपने दस हजार रुपए इस फंड में वन टाइम इन्वेस्टमेंट की होती एक साल पहले तो वो पैसा इस फंड ने आपका डबल कर दिया है, यानी कि 118% के आसपास की रिटर्न इस फंड ने आपको एक साल में जनरेट करके दी है। वहीं अगर हम 5 सालों की बात करते हैं तो 5 सालों में वो पैसा आपका 26,000 के आसपास हो गया है। और अगर आप इस फंड की इंसेप्शन से यानी कि जनवरी 2013 में ही आपने दस हजार रुपए लगा दिए होते तो वो पैसा इस फंड ने आपका थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज बना दिया। सिक्सटीन परसेंट के आसपास की रिटर्न इस फंड ने आठ सालों में आपको बनाकर दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो रिटर्न है ये यहाँ पर काफी फ्लक्चुएटिंग हमें देखने को मिल रही है। और ये अगर हम बात करते हैं पिछले पांच सालों में सबसे अच्छी रिटर्न देने वाला फंड चल रहा है। अब दोस्तों अगर हम दूसरे फंड पे बात करते हैं तो दूसरा फंड यहाँ पर आ जाता है क्वांट टैक्स प्लान। ये एक ईएलएसएस फंड है। ईएलएसएस फंड दोस्तों वो फंड्स होते हैं जिसमें आपको इन्वेस्ट करके 80C के अंदर 1.5 लाख तक की डिडक्शन मिल जाती है इनकम टैक्स से। और साथ में आपको ये भी ध्यान रखना होता है कि इन फंड्स में आपका लगाया हुआ पैसा तीन साल तक लॉक इन रहता है। अगर हम इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करते हैं तो ये अभी काफी कम है, तीन सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास का इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट चल रहा है। एक्सपेंस रेशियो इसकी भी पॉइंट फाइव परसेंट ही अभी चल रही है। वहीं अगर हम इसकी यहाँ पर मार्केट कैप एलोकेशन पे बात करते हैं तो दोस्तों आपको पता होगा ईएलएसएस फंड के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती कि वो लार्ज, मिड और स्मॉल कैप किसी भी कैटेगरी के कंपनी में कितना भी पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकता है। तो यहाँ पर इस फंड ने सबसे ज्यादा पैसा अपना लार्ज कैप कंपनीज में लगाया हुआ है सैंतालीस परसेंट के आसपास। उसके अलावा मिड कैप और स्मॉल कैप में भी इसने अट्ठाईस परसेंट और चौबीस परसेंट के आसपास पैसा यहाँ पर लगाया हुआ है। वहीं अगर हम इसके सेक्टर वाइज एलोकेशन यहाँ पर देखते हैं तो इसने सबसे ज्यादा पैसा हेल्थ केयर सेक्टर में ही लगाया हुआ है सिक्सटीन परसेंट के आसपास। उसके अलावा फाइनेंशियल, एफएमसीजी, कंस्ट्रक्शन और मेटल सेक्टर दिख रहे हैं। तो सेक्टर एलोकेशन अगर हम देखते हैं तो इस फंड की जो सेक्टर एलोकेशन है वो क्वांट स्मॉल कैप फंड के आसपास की ही यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी कंपनीज पे बात करते हैं तो इसने ये अपने फंड में रिसेंटली बहुत चेंज किया था कि इसने आईटीसी जैसी एक वैल्यू ओरिएंटेड कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। सिक्स परसेंट पैसा इसने आईटीसी में लगाया हुआ है। उसके अलावा इंडिया बुल रियल एस्टेट में भी इसने सिक्स परसेंट के आसपास ही पैसा लगाया हुआ है। वहीं वेदांता, ऑरबिंदो फार्मा, रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसी कंपनीज के पोर्टफोलियो में शामिल है। तो दोस्तों अभी इसने फंड ने पिछले दो तीन महीने में ये चेंजेस किए हैं कि इसने कुछ अच्छी क्वालिटी की जो लार्ज कैप कंपनीज हैं उसको भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया। अब ये देखने वाली बात रहने वाली है कि ये कितने लंबे टाइम तक इन कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में रखने वाला है, क्योंकि अगर ये इन कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में रखता है तो एक अच्छी स्टेबिलिटी इस फंड को यहाँ पर मिल जाएगी। वहीं दोस्तों अगर हम रिटर्न पे यहाँ पर बात करते हैं तो अगर आपने इस फंड में दस हजार रुपए से शुरुआत की होती तो वो एक साल में वो दस हजार रुपए इस फंड ने आपके एटीन थाउजेंड बना दिए हैं, यानी कि सत्तासी परसेंट की रिटर्न इस फंड ने आपको एक साल में बना कर दी है। वहीं अगर आपने पांच साल पहले इस फंड में दस हजार रुपए लगाए होते तो वो दस हजार रुपए आपके ट्वेंटी एट थाउजेंड इस फंड ने बना दिए हैं, तेईस परसेंट के आसपास की रिटर्न इस फंड ने जनरेट की है। वहीं अगर आपने इस फंड में इसकी इंसेप्शन में ही पैसा लगा दिया होता तो दस हजार रुपए आपके फिफ्टी फोर थाउजेंड हो गए हैं। इक्यावन परसेंट की रिटर्न आपको देखने को मिल रही है क्वांट टैक्स प्लान में। तो दोस्तों इस फंड ने क्वांट स्मॉल कैप फंड से काफी अच्छे रिटर्न दिए, क्योंकि इसका रीजन एक ये भी है कि जो ईएलएसएस फंड होते हैं उनके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता कि वो लार्ज, स्मॉल और मिड कैप कंपनीज में कितना पैसा लगाएं और वो मार्केट की सिचुएशन के हिसाब से अपने पोर्टफोलियो में चेंजेस कर सकते हैं। अब दोस्तों तीसरा फंड जो यहाँ पर आ जाता है जिसने बहुत अच्छी रिटर्न दी है Quant mutual fund में, वो है Quant Active Fund. ये एक मल्टी कैप फंड है। मल्टी कैप फंड दोस्तों वो फंड होते हैं जिनके ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन होती है कि उनको लार्ज, मिड और स्मॉल कैप कंपनीज में एटलीस्ट 25% पैसा लगाना होता है। वहीं अगर दोस्तों हम इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करते हैं तो 928 करोड़ के आसपास का एसेट अंडर मैनेजमेंट अभी ये फंड हैंडल कर रहा है और इसका एक्सपेंस रेशियो भी सिर्फ 0.5% है। तो अगर हम एक्सपेंस रेशियो देखते हैं तो इन तीनों ही फंड्स का एक्सपेंस रेशियो जो है वो काफी कम हमें यहाँ पर दिख रहा है। वहीं दोस्तों हम इसकी अगर मार्केट कैप एलोकेशन यहाँ पर देखते हैं तो, तो इसने भी सबसे ज्यादा जो अपना पैसा है वो लार्ज कैप कंपनीज में ही लगाया हुआ है 37% के आसपास। उसके अलावा मिड कैप कंपनीज में 35% और स्मॉल कैप कंपनीज में 21% पैसा इस फंड ने लगाया हुआ है। वहीं अगर हम सेक्टर एलोकेशन यहां पर देखते हैं तो सेक्टर एलोकेशन इस फंड की भी लगभग हमें ऊपर देखे हुए दोनों फंड जैसी ही दिख रही है, FMCG, financial, health care, metal और कंस्ट्रक्शन। तो दोस्तों मेटल, कंस्ट्रक्शन, ये जो कुछ सेक्टर होते हैं ये थोड़े रिस्की सेक्टर होते हैं, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि जो फंड्स मेटल, कंस्ट्रक्शन ऐसे सेक्टर्स में ज्यादा पैसा लगा रहे हैं वो रिस्क थोड़ा ज्यादा ले रहे हैं। अब दोस्तों अगर हम इसकी कंपनीज पे यहां पर बात करते हैं तो इसने भी सबसे ज्यादा पैसा अपना आईटीसी में ही लगाया हुआ है 7.42%। उसके अलावा फोर्टिस हेल्थ केयर में अगर हम देखते हैं 7% के आसपास पैसा इसने लगाया हुआ है। वहीं आईसीआईसीआई बैंक में 5%, एसबीआई में भी 4% के आसपास। उसके अलावा ओरेकल फाइनेंशियल सर्विस। तो दोस्तों इस कंपनी का जो पोर्टफोलियो है वो बहुत ज्यादा सिमिलर हमें Quant Tax Plan से दिख रहा है, क्योंकि लगभग सारी कंपनीज यहां पर जो हमें दिख रही हैं वो सेम ही हमें इन दोनों में दिख रही हैं। अब दोस्तों अगर हम रिटर्न पे यहां पर बात करते हैं तो इस फंड ने भी काफी अच्छी रिटर्न दी है। अगर हम इसकी रिटर्न पे बात करें वन टाइम इन्वेस्टमेंट पे, तो अगर आपने दस हजार रुपए इस फंड में पांच साल पहले लगा दिए होते तो वो दस हजार रुपए इस फंड ने आपके 28,000 के आसपास बना दिए हैं। 23% के आसपास की रिटर्न इस फंड ने जनरेट की है और इस फंड ने भी Quant Tax Plan जैसी ही लगभग रिटर्न दी है। अगर आपने इसकी इंसेप्शन में दस हजार रुपए लगा दिए होते 53,000 के आसपास की रिटर्न इस फंड ने आपको जनरेट करके दी है। तो दोस्तों अगर हम रिटर्न्स की बात करते हैं, रिटर्न्स के एंगल से देखते हैं तो लगभग अच्छी ही रिटर्न इन तीनों ही फंड्स ने बनाकर दी है। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज हमेशा बोलता हुआ आया हूं कि आपको किसी भी फंड में अगर इन्वेस्ट करना है तो आपको उसके तीन पैरामीटर्स पे कंसिस्टेंसी देखनी बहुत जरूरी हो जाती है। पहला पैरामीटर कि उसके फंड मैनेजर कितने कंसिस्टेंट है, दूसरा पैरामीटर कि उसकी टर्नओवर रेशियो कैसी है और तीसरा पैरामीटर कि वो ईयर ऑन ईयर रिटर्न कैसी जनरेट कर रहा है। तो अब अगर हम इन तीनों फंड्स पे यहाँ पर बात करते हैं तो इनके अगर हम फंड मैनेजर पे बात करते हैं तो इन तीनों ही फंड्स की जो इक्विटी है वो मिस्टर अंकित पांडे हैंडल करते हैं और मिस्टर वस्व सहगल हैंडल करते हैं और ये इस फंड को हैंडल कर रहे हैं जून 2019 19 और मई 2020 से। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर कंसिस्टेंसी थोड़ी हमें कम दिख रही है अगर हम फंड मैनेजर के एंगल से देखते हैं, क्योंकि ज्यादा पुराने फंड मैनेजर यहाँ पर नहीं है इन तीनों ही फंड्स के। और दूसरी चीज, इन तीनों ही फंड्स के फंड मैनेजर सेम है। तो आप अगर एक फंड में इन्वेस्ट करते हैं या एक से ज्यादा फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि आप एक ही फंड मैनेजर के हाथ में वो सारा पैसा देने वाले हैं। अब दोस्तों दूसरी कंसिस्टेंसी आ जाती है कि ये फंड किसी भी कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके कितने लंबे टाइम तक अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं, यानी कि उनकी टर्नओवर रेशो। तो अब अगर हम इन तीनों ही फंड्स की टर्नओवर रेशो यहां पर देखते हैं तो आप देख सकते हैं इन तीनों ही फंड्स की जो टर्नओवर रेशो वो काफी हाई साइड पर है। Quant Active Fund की टर्नओवर रेशो 300% के आसपास है, क्वांट टैक्स प्लान की टर्नओवर रेशो 350% है और क्वांट स्मॉल कैप की 250% के आसपास है। यानी कि दोस्तों ये अपने पोर्टफोलियो में से स्टॉक्स हैं उनको काफी ज्यादा बाय और सेल करते हैं। और अगर दोस्तों मैं एज ए इन्वेस्टर किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने की सोचता हूं तो वो फंड मुझे ज्यादा अच्छे लगते हैं जो किसी कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके लंबे टाइम तक अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं। अब दोस्तों तीसरी कंसिस्टेंसी आ जाती है year on year return in funds ने कैसे दी है। तो अब अगर हम इन तीनों फंड्स की ईयर ऑन ईयर रिटर्न यहां पर देखते हैं तो सबसे पहले अगर हम Quant Small Cap Fund की बात करते हैं तो अगर हम इसकी ईयर ऑन ईयर रिटर्न यहां पर देखते हैं और इसको कैटेगरी एवरेज से कंपेयर करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि 2016 में कैटेगरी एवरेज रिटर्न 4.5% थी और इस फंड की रिटर्न 7% थी। वहीं 2017 में कैटेगरी एवरेज रिटर्न 42% की थी और इस फंड ने सिर्फ 2% की रिटर्न जनरेट की थी। उसके अलावा 2019 में अगर आप देखते हैं तो कैटेगरी एवरेज सिर्फ माइनस वन परसेंट रिटर्न थी और यहां पर इस फंड ने माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट की रिटर्न दी थी। दोस्तों यहां पर इस फंड की अगर हम ईयर ऑन ईयर रिटर्न देख रहे हैं तो यहां पर एक चीज यहां पर बहुत ज्यादा क्लियर है कि पिछले दो सालों में इसने बहुत अच्छी रिटर्न दी है और वो बहुत अच्छी रिटर्न के जो इफेक्ट है वो उसके पांच और आठ साल की रिटर्न पे पड़ रहे हैं। कंसिस्टेंटली रिटर्न ये जनरेट नहीं कर पा रहा है फंड। ये चीज आपको हमेशा याद रखनी है कि जो फंड अचानक से बहुत अच्छी रिटर्न देने लग गया है, जब मार्केट गिरती है तो ये ऐसे फंड सबसे पहले गिरते हैं। और अगर आप अभी भी देखेंगे पिछले एक महीने में सबसे ज्यादा गिरने वाला जो फंड है वो Quant Small Cap Fund चल रहा है। अब दोस्तों अगर हम दूसरे फंड की तरफ चलते हैं, Quant Active Fund को देखते हैं, तो यहां पर भी आप देख सकते हैं कि पिछले दो सालों में बहुत अच्छी रिटर्न जनरेट की है, जिसका इफेक्ट इसके पांच और आठ सालों की रिटर्न पे पड़ रहा है। उसी तरह क्वांट टैक्स प्लान पे भी अगर हम बात करते हैं तो वहां पर भी आप ये चीज देख सकते हैं कि यहां पर भी ये हो रहा है कि पिछले दो सालों में बहुत ही ज्यादा अच्छी रिटर्न दी है, कंसिस्टेंटली रिटर्न दी है, लेकिन उससे पहले 2019, 18, 17 और 16 में कंसिस्टेंसी आपको रिटर्न्स में नहीं दिख रही है। किसी साल ये कैटेगरी एवरेज को बीट कर पा रहा है, किसी साल ये कैटेगरी एवरेज को बीट नहीं कर पा रहा है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको इन फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मैं तो आपको हमेशा से इन फंड्स के लिए यही बोलता आया हूं कि इनकी रिस्क रेशियोज अच्छी नहीं है, बहुत ज्यादा रिस्क ले रहे हैं और जैसे ही मार्केट गिरने लगेगी ये फंड सबसे पहले गिरने लगेंगे। और पिछले एक महीने में आप देख भी रहे होंगे ये तीन फंड्स ही हैं जो सबसे ज्यादा खराब रिटर्न्स दे रहे हैं। तो अगर आप इन फंड्स में इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं तो मैं आपको यही बोलूंगा कि आप अपने कोर पोर्टफोलियो का हिस्सा इन फंड्स को ना बनाएं। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो 5-7% इन्वेस्ट आप कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा इन्वेस्टमेंट इन फंड्स में ना करें। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।